तो आज हम देखने वाले हैं types of pure substance तो जैसे की पिछले वीडियो में हम अरड़ी पढ़ चुक है कि pure substance क्या होते हैं ऐसे matter जो की एक ही type के constituent particle से मिलकर बना होता है उसको हम बोलते है pure substance तो इसके दो type देखे थे इस फिछले वीडियो में वो थे elements and compounds लेकिन उसको in-depth नहीं पढ़े थे तो आज हम हम हुआ ही देखने वाले हैं कि elements and compounds क्या होते हैं तो चलिए देखते हैं elements क्या हैं अगर scientist Levoyzer के according हम बात करें तो elements को जो define किया गया है वो इस तरीके से किया गया है कि कोई भी जो pure substance है अगर हम उसका simplest form की बात करें तो उस pure substance का simplest form जो है normally उसको और ज़दा small part में divide नहीं किया सकता है ओके चाया वो physically बात करें चाया भी chemical method की बात करें simple सी बात है एक छोटा ऐसा छोटा ऐसा substance जिसको ना तो हम small part में divide कर सकते हैं और ना ही वो किसी और चीजों से मिलकर के बना हुआ हो सकता है ओके students याने कि आप summary में ये बोल सकते हैं कि ऐसी कोई चीज जिसको और small part में हम divide नहीं कर सकते याने छोटी से छोटी चीज जिसको और जादा small part में divide नहीं कर सकते हैं वह होता है elements ओके लेकिन ये जो definition है वो modern world के हिसाब से wrong है not correct क्यों क्योंकि अब elements ऐसे भी होगे हैं जिनको हम और small part में divide कर सकते हैं और वो और जादा small and simple substance से मिलकर बने होते हैं जैसे अगर हम बात करें एक atom या फिर molecule है उनको जब हम analysis किये scientists लोगों ने तो क्या होता है हमको और भी छोटी छोटे parts particles मिलने लग गए उस atom या element में से तो आज कल के हिसाफ से या निकि modern world के हिसाफ से कर हम बात करें तो element क्या होता है देखते हैं कि element जो है वो एक ऐसा pure substance है जो की बना होता है एक ही जैसे atom से मिलकर यानिकि identical मतलब कि एक ही जैसे atom जब आपस में मिलते हैं तो क्या बनता है element बनता है अगर इसके example की बात करें तो जगा carbon हो गया, hydrogen हो गया, oxygen हो गया, nitrogen, gold, lead, etc. ये क्या है elements के example ओके students अगर मैं in summary की बात करूं in short element एक ऐसी चीज़ है जो की एक ही type के element से मिलकर बना होता है I mean A की type के substance से मिलकर या फिर A की type के atom से मिलकर बना होता है उसको हम क्या बोलते है, element बोलते है और ये जो definition है, वो modern word के हिसाब से अभी तक अगर हम बात करें, total 118 ऐसे elements है जो की हमको पता है, जिसमें से 92 जो है वो हमको earth के crust से, चमिन खोद के मिला है और जो बाकी है, वो हम manually बनाया है, it means laboratory में मिलकर के बनाया है, by the nuclear reactions और ये जो main main elements है, जो इंसान बना रहे हैं, ये possible है कि और जदा आगे आने वाले समय में बरते चले जाएंगे लेकिन earth के crust से जो हमको element मिले हैं, वो सबसे जादा amount में मिला है oxygen, that is 46.6%, silicon 27.7%, aluminum 8.3% हमको मिल चुके हैं बाकी elements जो है वो बहुत कम quantity में available हैं, तो ये हो गया elements, elements के भी type होते हैं, metals, non-metals, metalloids, ये आज हम नहीं पढ़ेंगे, आगे आने वाली वीडियो में पढ़ने वाले हैं, चली अब समझते हैं कि जो compounds होते हैं, वो क्या होता है, compounds क्या है exactly, जब दो यहां दो से ज़्यादा ऐसे elements जिनको हम combine कर रहे हैं, एक fixed ratio में, यहना कि fixed quantity में हम दो यहां दो से ज़्यादा element को मिला रहे हैं, तो क्या बनता है, that is compound, okay students, अगर example की बात करूँ, जैसे water हो गया, ammonia हो गया, carbon dioxide हो गया, sugar हो गया, salt हो गया, ये सब क्या है, example से compound के, okay students, तो basically, compound भी एक pure substance के जैसा ही है, जैसे कोई element होता है, but actually combine करके बनाया जाता है, दो यहां दो से ज़्यादा element को, okay students, लेकिन, जब आप इन दो यहां दो से ज़्यादा element को मिलाते हैं, तो fixed ratio में होना चाहिए, जैसे कि water क्या है, it's 2O है, तो hydrogen के आप दो molecule लेंगे and oxygen का एक लेंगे, तब जाके आपको water मिलने वाला है, okay, इस type से वही example है, जो अभी हमें discuss किये थे, चलिए आगे देखते हैं, समझते हो तोड़ा, कि यह compound में जो atoms available होते हैं, different elements या atoms जो available होते हैं, वो present होते हैं fixed ratio में, okay, and जो यह ratio होता है किसी भी compound के लिए, वही उसके characteristics feature ह होते हैं, यानि उसी से मिलकर के उसके जो compound बनता है, it means, elements से मिलकर जो compound बनता है, उसके feature decide होते हैं, इसी elements के basis पे, okay, तो इसके base पे compound को defined किया गया है, कि ऐसा pure substance जो कि 2 या 2 से ज़ीज़ा elements को combine कर के chemical बनाया गया है, it means, chemically combined किया गया है, वो भी fixed ratio में, okay, क्यों mix किया गया है क्यों आई मेन उसको मिलाया गया है ताकि हम compounds बना पाए औके बाद में इन compounds को हम separate भी कर सकते हैं उनके constituents element में पर उसके लिए सिर्फ और सिर्फ chemical method ही apply होगी physical method अप्लाए नहीं होगी इसका मतलब अगर हमाँ पासे compound है और उसके constituent particles को हमको separate करना है तो हमको chemical method का use करना पड़ेगा ओके इसके अलावा जो compound हमको मिलता है chemical relation के बाद वो exactly different होता है constituent element से इसका मतलब जैसे आपने suppose कर रहे है example आपे लिखा हुआ है कि जैसे आप water बना रहे है तो water बना रहे है मतलब आपने hydrogen gas लिए oxygen gas लिए और इसको मिला है तो जो water बना है इसका मतलब यह नहीं कि जो water is two हो है वो एकदम सेम होगा hydrogen gas के और oxygen gas के नहीं उसके जो properties है जो characteristics है वो definitely उसके constant particles से अलग हो सकते है okay students I hope आपको clear हो गया होगा कि compound क्या है अब इसके types भी है जैसे हो गया organic compound, inorganic compound वैसे वो हम आज की वीडियो में नहीं पढ़ने वाले आगे आने वाली वीडियो में देखेंगे okay students I hope आपको इतना clear हो गया होगा अगर आपको माई वीडियो से कुछ भी सिखने मिला है knowledge मिला तो please हमारे जना को subscribe किजिए and वीडियो को like ज़रूर करें आज के लिए इतना ही thank you